एसियाटिक सीहो ना घरेवा सासनगीर मा रैकोर्ड ब्रेक लोको आविया मादरती ए दिवसमा एक करोणी थाय आवग तो 45,000 वदू लोको एक गीर नी विजिट लेते एसियाटिक सीहो जोवा टूरिस्टो ये सीहो नी सलामती माटे कुदतने प्राखनापन करी सीहो नों घर सासनगीर दिवारी परवती सतत तूरिस्टो थी उबरायो चै तो दिवारी गया बात पन हाल वैकेशन नी मौच माणवा भारे लोको सासर तरफ आवी रहा चै सासर तरफ आउता तमा मार्गो पर भारे ट्राफिक जुआ मड़ी रहा चै सासनगीर मातर गुजरात माटेज नहीं पर दुविश्वो भर माटे गवरो रुपी चै तेरे सरकाज बाराचे सीहो नी जाड़ों नी तेमस टूरिस्टो माटे सुविधा साथ है कुद्रती जंगल आपरा सो माटे मिशा लूप चै तेरे 23 सीहो ना ताजी तरमाज मौत थया बाबत है जे पगवार ने प्रात्ना करिये चे के सीप रजाती नी रोगी रहे अने साउट टूरिस्टो तेने जो आकायमी आउता रहे जो यहां की सुनदर यादे है वो हम साथ लेके जाता है बस सभी से यही कहना है कि अब सब लोग इहां आईए और गिल जंगल में आके फूल एंज़ाई की वनवीभाग में DCF मोहंडा में अमारी TV चैनल ने जनावी होतु कि तेरे दिवसनी वास करिये तो 35,000 वदू टूदिस टोस रातंगीर अभ्यारण अने देवड्या पार्क नी विजिट करी चुक्या छे तो वनवीभाग में एक करोर थी वदू नी आवक थाई छे तो हजुपन भाले लोगों सासरन आवी रहा छे त्यारे आवक वद से आने लोगों ए मन भरीने सी होने ज अने प्राणियों पर जुया चाने लोगों अहीं आवी भारे आनन्द पामेश हैं। में बढ़ा है। हमने जब बात करते हैं देवलिया की बात करें कि ट्यूरिस्ट का कितना इनफ्लो रहा होगा तो इस बार में काफी अच्छा है हमारे लगबग 40 से 45,000 के बीच में ट्यूरिस्ट ने 1 से 13 तारीक के दोरान में मुलाकात ली है। तो ये एक देवलिया की हम बात करें तो गीर एक नट सेल में है तो उसके बारे में काफी लोगों को जानकारी मिली है कि गीर क्या है अब हम बात करें जंगल ट्रेल की तो जंगल ट्रेल में भी इस बार में जो हुआ है बढ़ा हुआ है ट्यूरिस्ट का इनफ्लो क्यूंकि परमिट में सेंक्या में इ साइट है जो कि नेचर एजुकेशन केंप हम जहां पे करते हैं और यह गीर अईरुवेधिक गार्डन है उसमें भी लगबाग 18 से 20 सज़ार ट्यूरिस्ट ने मुलाकात लिया यह दरसाता है कि ट्यूरिस्ट काफी चीज के बारे में अवेर हैं और काफी चीज के बारे में ज चाहते हैं यहां लाइन तो देखा ही देखा लोगों ने लाइन के अलवा दूसरी चीज जैसे कि अईरुवेधिक गार्डन देखा नेचर एजुकेशन केंप सैट है उसमें क्या होता है उसके बारे में देखा तो यह चीज की है अब आपने पूछे कि जैसे की बात करते ह है कितने ट्यूरिस्ट आए विजिट किये टोटल हमारा जैसे एक आंकड़ा देखते है तो सतर से पिछेतर हजार ट्यूरिस्ट का आता है इतने दिन एक से तेरा तारिक के बीच में इसकी जब हम आमदेनी को जस्ट देखते हैं एक रफ आइडिया में तो लगबग एक करो po ये तो हमारे जसट एक आंकड़े के रफ बेसिस पे निकला पर मेरा ये कहना है क्ँछने जो हमारे जिसिस घाइड है लोकल जिप्सी ए जो हमारे यहाँ परेट होती है उसके साथ जो लोकल driver है उनको भी income में बढ़ा है उनके जो भी जितना system है उस system के according काम करके उनको जि तो यह बहुत अच्छी बात है हम सभी के बारे में और यह सीजन दिपावली का काफी अच्छा रहा है और अभी भी चल रहा है और आगे भी चलता रहे ताजे दर्मार सरकात वाला गेर कायदे सर्गरोकांौ तेमेज गेर कायदे सरी सीन धर्धर बावते वन विभाग और राजे सर्कार अलिट हो तियारे तमाम तूरिस्टो नियम मूझवच कायदे सरी नर्ष न करवानों आग राकी रहाया चै्छा है। विबाग पन लोगों नी सुविधा माटे भारे मैनत करी लोगों ने तकलीफ ना पड़े ति माडे सततकारी करतूर रही हो छे तो सासन गीना DCF मोहन राम में मिडिया साथी नी वाची समा हुवा दूजर आवियो तो क्या में दिवाडी परवे तारिक 133 सुधी नों काचो अंदार्ज तयार करी हो छे तो देवडिया पार्क मां पीचरा साथे जिप सीपन सीदसन माटे शरू करी छे तो यह भारे ट्राफिक ने लई 150 परमिट ने बते 180 परमिट अपाई छे तेरे टूरिश तोनी संक्या सततवधी रही छे तो देवडिया पार्क मां तारिक 133 वचे 40-25,000 लोगों यह मुलाकात लिदी छे तो यह रभ्यादर मां अग्यार की 12,000 लोगों विजर्ड करी चुग्या छे तो गुर्द ना खोड़ा मां समाज गर मां 1000-20,000 लोगों आविया छे अने लोगों अनिक हेतू साते अहीं आवी रहा छे तो गुलचला 13 दिवस मां सासन गिमा 35,000 चिटला तुरिश तो आविया छे अने अमारी आवक एक करोर थी वदू थाई छे तो हाल पर सारों वो ट्राफिक होई त्यारे वन विबाग नी आवक उद्वानी पर पूरे पूरे शक्याता छे तो साते स्थानिक लोगों नी रोजगारी पर वदी छे जे सोव माटे आनंद नीवात छे हम काफी सालों से हमने यह सुना था कि गीर में जो नैशनल पार्क है उसमें लाएन है खिरन है और काफी सारे वन्यजीव है और वो देखने के लिए हम सब लोग यहाँ पर पदारी हुए है और हमने ये यह भी सुना है कि भारत वर्ष में सबसे बड़ा नैशनल पार्क है, साथ ही दुनिया में भी इस नैशनल पार्क की बड़ी क्रेज है, लोगों को देखना बड़ा अच्छा लगता है, और काफी सारे लोग यहां परियाटन करने के लिए सफारी करने के लिए आत तो होता है इसलिए हम भगवान से प्राड़ताना करते हैं कि यह जो लायन है यहाँ पर इनका सवर्दन होना चाहिए जीना चाहिए और लोगों को देखने का अच्छा आउसर मिलना चाहिए जाकि सभी को उसको उससे खुशी मिले राकेश परडवानो रिपोर्ट की करते हैं।